आप सभी साथियों को नमो बुद्धाय, जय भीम। मैं रविराज बौद्ध, गाजीपुर, यूपी से, और बहुत ज़रूरी बात आप सभी के बीच में करने के लिए आया हूँ। हाथरस की जो घटना, निंदनीय घटना, दुख है हमें इस बात का, पूरा देश आज शोक में है। ऐसी तमाम घटनाएं पहले से होती आ रही हैं, ये पहली घटना नहीं है, पहली बार ऐसा नहीं हुआ है और आगे भी होता रहेगा जब तक हमारे समाज के जितने भी संगठन हैं, राजनीतिक पार्टी के लोग हैं, आवाज़ नहीं उठाएंगे तब तक पब्लिक के चिल्लाने से कुछ होने वाला नहीं है। ऐसी घटनाएं देखने को मिलती रहेंगी। पब्लिक तो मेहनत करती है, हमारे बहुजन समाज की पब्लिक लोग मेहनत करते हैं सोशल मीडिया के माध्यम से, रोड पर आकर के आक्रोश, लेकिन संगठन के लोग जो बाबा साहेब के नाम पर लाखों संगठन बने हुए हैं, राजनीतिक पार्टियां हैं बहुत सारी, जो अपने आप को दलितों का हितैषी, बाबा साहेब की फॉलोअर्स मान्यवर कांशीराम साहब की फॉलोअर्स बताती हैं, वो राजनीतिक पार्टियां संगठन के लोग नहीं दिखते हैं। ठीक है, तो ऐसी घटनाएं होती रहेंगी और पहले भी हो चुकी हैं। मगर मेरा मानना है कि जिस दिन बाबा साहेब के नाम से बने जितने भी संगठन हैं, उनके पदाधिकारी और संगठन के लोग, राजनीतिक पार्टी जो बनी हुई है हमारे समाज से, आठ दस जितने भी हो, जो अपने आप को बहुजन का, दलितों का नेता बताती है और हितैषी बताती है, वो अगर रोड पे आ गई और मांग करने लगी, धरना प्रदर्शन करने लगी, तो हमारी आवाज़ सरकार को सुननी ही पड़ेगी और न्याय जरूर मिलेगा। लेकिन आवाज़ कौन उठाता है? बेरोजगार छात्र, बेरोजगार छात्र, कुछ अनपढ़ भी साथी होते हैं जो काम धंधा करने वाले होते हैं, गरीब पब्लिक हमारी जो मोबाइल चला रहे हैं, ऐसे ही लोग विरोध करते हैं। नौकरी वालों से कोई लेना देना नहीं है। सौ परसेंट नौकरी कर रहे लोगों में से नब्बे से पंचानवे परसेंट नौकरी करने वालों से मतलब नहीं है समाज में क्या घट रहा है, कौन सी घटनाएं हो रही हैं। उनको सैलरी आ रही है, उनका परिवार सुखी है, बस उतना ही मतलब है, उनसे कोई लेना देना ही नहीं है। राजनीतिक नेताओं से, पार्टी वालों से लेना देना नहीं है, समाज में क्या हो रहा नहीं हो रहा उससे नहीं मतलब है। जब चुनाव आएगा तो आपके पास आएंगे और आपके साथ खाना खाएंगे बैठ के, आपकी झोपड़ी में बैठेंगे, आपसे बतियाएंगे, पैरवा पे गिर जाएंगे, सब करेंगे। चुनाव आएगा तब, उसके बाद वो दिखने वाले आपको नहीं है, और बाई the way दिख भी गए तो आपको सलाम और प्रणाम भी करने वाले नहीं हैं। मेरी बात ही किसी को बुरी लगती होंगी, लग रही होंगी, गाली भी देंगे कुछ लोग। कुछ लोग मेरा इस वीडियो को देखने के बाद विरोध करेंगे, वो अपने ही लोग होंगे विरोध करने वाले, गाली देने वाले, पर मुझे कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। जिनको लग रहा है कि मैं गलत बोल रहा हूँ, फ़ोन करो, मेरा नंबर सभी लोग जानते हैं, मेरा फ़ोन हमेशा फ़ोन नंबर अवेलेबल है, आप फ़ोन करिए seven three zero double nine seven three five seven four पे, फिर आप हमसे बात करिए, फिर हम बात करते हैं आपसे। आप हमको गलत साबित करिए, गलत बोल रहे हो तो विरोध होगा, मुझे पता है इस वीडियो के बाद मेरा विरोध होगा, लेकिन आप एक बार बात करिए। जिनको लग रहा है मैं गलत बोल रहा हूँ, आप फ़ोन करके बात करिए, कमेंट करिए नीचे क्या गलत लगा, मैंने क्या गलत कहा है। सारे लोग इधर उधर इधर उधर, सबसे बड़ी कमजोरी एक दूसरे का संगठन वालों का एक में एकदम पटता नहीं है, एकदम नहीं पटती है। एक आएगा तो दूसरा नहीं जाएगा वहां पे। एक संगठन के लोग जहां रहेंगे वहां दूसरे संगठन के लोग नहीं जाएंगे। वहां ये लोग नहीं कहेंगे कि हम भाईचारा और समता समानता की बात करते हैं, बाबा साहेब के रास्ते पर चलते हैं। वहां द्वेष की भावना है कि वो संगठन वाला पहुंचा है तो मैं नहीं जाऊंगा वहां पे, वही जाए, मैं बाद में जाऊंगा। तीसरा सोचेगा वो दोनों गए हैं तो मैं नहीं जाऊंगा, वो दोनों चले जाएं तब मैं जाऊंगा, शायद उन दोनों के रहते मेरी इज्जत कम हो जाए। भाई ये भी डर रहता है संगठन के पदाधिकारियों को कि उन दोनों के रहते शायद मेरा मान सम्मान ना कम हो जाए, मैं वहां चला जाऊंगा। और मैं अकेला जब जाऊंगा अपने लोगों के साथ तो मेरा मान सम्मान बना रहेगा, मैं सर्वश्रेष्ठ रहूंगा, मीडिया बस मुझे कवरेज करेगी, मेरे लोग बस मुझे कवरेज करेंगे। इसलिए सारे संगठन के लोग एक जगह इकट्ठा नहीं होते हैं। यही सबसे बड़ा कारण है हमारे समाज में कि सब एक दूसरे को ऊंचा समझते हैं एक दूसरे से, और खुद को अच्छा साबित करना चाहते हैं। बस पद की लड़ाई है और कुछ नहीं है। आप लोग सोच रहे होंगे कि अत्याचार हुआ हमारी बेटी पर, बहन पर, सरकार के खिलाफ बोलना चाहिए। ये अपने ही संगठन वालों के, अपने ही समाज के लोगों के ऊपर क्यों भड़क रहा है? आपकी बात सही है, आप सही सोच रहे होंगे अगर आप ऐसा सोच रहे होंगे तो, कि मुझे सरकार के खिलाफ बोलना चाहिए। अरे भाई, सरकार के खिलाफ तो मैं भी बोल रहा हूं, आप भी बोल रहे हैं, पूरे देश के लोग बोल रहे हैं, लेकिन लोग बोल रहे हैं, बहुजन समाज के लोग बोल रहे हैं, ये लोग कहाँ बोल रहे हैं? इनके खिलाफ कौन बोलेगा? हम तो नहीं हैं अंधभक्ति करने वाले भैया किसी की भी। क्यों हम अंधभक्ति करें किसी की? अंधभक्ति करेंगे तो मिशन बढ़ पाएगा? यही मिशन है हमारे महापुरुषों का। पद की लड़ाई लड़ो, सम्मान की लड़ाई लड़ो, ठीक है, पद की लड़ाई लड़ो, ये कौन सी बात है? मान लीजिए किसी गांव में किसी की हत्या हो गई, रेप हो गया, वहां आज पहुंचना चाहिए सारे लोगों को आवाज उठाने के लिए, लेकिन फलाना डेट को फलाना आएंगे तो वहां तीसरे नहीं आएंगे, दूसरे नहीं आएंगे, बस फलाना ही जाएंगे।
क्योंकि दूसरे जाएँगे तो शायद इज्जत कम हो जाएगी ना। एक साथ सभी लोग एक डेट पे नहीं आ सकते हैं। कुछ दस लोग इधर लेके कहेंगे बाबा साहेब अमर रहे, हम बाबा साहेब के रास्ते पे हैं। कुछ इधर बीस लोग लेके चलेंगे, कहेंगे मैं बाबा साहेब के रास्ते पे हूँ। कुछ हज़ार लोग इधर लेके चलेंगे, मैं बाबा साहेब के रास्ते पे हूँ। कुछ एक लाख लोग इधर लेके चलेंगे, मैं बाबा साहेब के रास्ते पे हूँ। सारे लोग और एक दूसरे किसी की पटती नहीं है और कहेंगे कि हम समता समानता वाले हैं, हम भाईचारा वाले हैं, हम भाईचारा को मानते हैं, हम कांसी राम साहब को मानते हैं। और कहीं भी समता आपको नजर नहीं आएगी, कहीं भी। यहाँ बस पद की लड़ाई है। तो यही बात है। बहुत सारे लोग पोस्ट कर रहे हैं, डीपी लगा रहे हैं, मेरे मोबाइल पे भी मैसेज पे मैसेज, इसको तीस तारीख तक डीपी लगाएँ, तीस तारीख तक डीपी। अरे क्या डीपी लगाएँ? डीपी लगाने से न्याय मिलेगा? और फेसबुक प्रोफाइल लगाने से न्याय मिलेगा? नहीं मिलेगा। फेसबुक पे वही लोग एक्टिव हैं जो बेरोजगार लड़के हैं, युवा हैं, हमारे भाई जो हमारे नौजवान साथी हैं, यही लोग हैं। इनको जब तक संगठन और पार्टी के लोग सपोर्ट नहीं करेंगे तब तक न्याय मिलने वाला नहीं है। लिख लीजिए आप लोग। युवा कितना रिस्क लेगा भाई, उसको अपनी लाइफ भी तो बनानी है, नौकरी करनी है, वो एफआईआर अपने ऊपर नहीं ना करवाएगा। और ये मनुवादी सरकार तुरंत एफआईआर कर दे रही है, मुकदमा कर दे रही है, ये तो मनमानी कर ही रही है। उसके खिलाफ तो सभी लोग बोल रहे हैं, लेकिन मैं अभी उसके खिलाफ नहीं बोल रहा हूँ। वो तो गूंगी बहरी अंधी हो ही गई है सरकार, वो तो मनमानी कर ही रही है, सारे लोग देख रहे हैं। लेकिन अगर अब से भी ये मनमानी को रोकना है, आगे रोकना है, तो केवल चुनाव में नहीं दिखना है, हर समय समाज के बीच बने रहना है, समाज की हर एक सुख दुख को बांटना है, समाज के लोगों से मिलना है, सबको प्रणाम करना है, सारी समस्याओं को सुनना है, हल करने का प्रयास करना है, कोशिश करना है। बस चुनाव में दिखने से नहीं होगा। हमारी जनता भी बोली है, चुनाव में आएँगे कुछ ले दे के चलिए फलाना को उठ गया, बाबा साहेब ने लड़ा था इस वोट के लिए, कितना कुर्बानियां दी, तब जाके ये अधिकार मिला, इसको भी व्यर्थ में हम लोग दे देते हैं। सोचने वाली बात है, बहुत बड़ा ये मुद्दा है, छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ा मुद्दा है। आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लोगों तक तो पहुंचाइए मेरी बात को, जितना हो सके शेयर करिए। आपसे रिक्वेस्ट है, विनती है, अगर आप चाहते हैं ये मेरा बात ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे, अगर अच्छी बातें हैं कुछ तो आप शेयर करिए। और मैं क्या कहूँ, किसके खिलाफ लड़ूं? सरकार के खिलाफ, जब अपने ही सही नहीं है।
कोई नहीं दिखेगा, देख लीजिएगा, कोई नहीं दिखने वाला है, कोई नहीं आएगा। सभी लोग आएँगे। लॉकडाउन खत्म होने दीजिए, लॉकडाउन खत्म होने दीजिए, सारे लोग आएँगे। कहेंगे यहाँ पे प्रोग्राम होने वाला है, यहाँ प्रोग्राम है, फलाना डेट को प्रोग्राम है, गांव-गांव प्रचार करिए, पैसा दीजिए, मंच के लिए, टेंट के लिए लगाने के लिए पैसा दीजिए, फलाना साहेब आ रहे हैं, फलाना संगठन के मालिक आ रहे हैं, फलाना जगह से, फलाना गाड़ी से, फलाना लोगों के साथ, इतने लोगों के साथ आ रहे हैं, बहुत पैसा खर्च हो रहा है, चंदा दीजिए, बाबा साहेब का मिशन बढ़ाने के लिए आ रहे हैं। तो आप क्या करेंगे, पैसा निकालेंगे पॉकेट से, कहेंगे कि बाबा साहेब का मिशन बढ़ाने के लिए आ रहे हैं, पैसा निकालेंगे, पैसा देंगे, जाएंगे, अपना सहयोग करेंगे, श्रम करेंगे, वहाँ पे साफ सफाई, प्रचार प्रसार, गाड़ी से ये पूरी पब्लिक पहुंचेगी, फलाना साहब आएंगे, दो घंटा भाषण देंगे, फलाना साहब गाड़ी में आएंगे, गाड़ी में चले जाएंगे सिक्योरिटी के साथ, सिक्योरिटी के साथ आएंगे, सिक्योरिटी के साथ चले जाएंगे। अभी नहीं दिखेंगे, लॉकडाउन के बाद सारे लोग दिखेंगे, परेशान ना होइए आप लोग। सारे लोग आएंगे लॉकडाउन के बाद, कहेंगे कि हमारी यहाँ पे प्रोग्राम है, हमारा यहाँ पे प्रोग्राम है, इतना बड़ा प्रोग्राम हम करने जा रहे हैं, एकदम ऐतिहासिक प्रोग्राम होगा। मेरी बातें बुरी लग रही होंगी, कोई बात नहीं है, मुझे चमचागिरी नहीं करना है, अंधभक्ति नहीं करनी है किसी की, जो बात है साफ है, मैं बोलूँगा। इस वीडियो को शेयर करिए। और अब से मैं बस यही कहना चाहता हूँ कि ये डीपी लगाने से कुछ नहीं होने वाला है, फेसबुक पे व्हाट्सएप पे शेयर करने से ये गूंगी बहरी अंधी सरकार और मीडिया को नहीं दिखने वाला है। ठीक है, बाकी प्रयास करते रहिए, अच्छी बात है, लेकिन इसके लिए आंदोलन की ज़रूरत है। और सबसे ज़रूरी बात कि हमारे संगठनों को, उनके मालिकों को, हमारी राजनीतिक पार्टियों को सामने आना होगा, तभी कुछ होगा। जब तक ये लोग नहीं आएंगे कुछ नहीं होगा, लिख लीजिए। अगर हम लोग कुछ करेंगे पक्का जेल में जाएंगे, मुकदमा हमारे ऊपर होगा, हम सभी युवाओं के ऊपर, क्योंकि सबसे ज़्यादा एक्टिव युवा हो रहे हैं इस समय, कहीं भी अत्याचार हो रहा है तो, तो जेल कौन जाएगा? हम ही लोग ना। जो आएगा रोड पे वो जाएगा जेल में, मार भी खाएगा, लाठी भी खाएगा। कौन आएगा बचाने? कोई नहीं बचाने आएगा, लिख लीजिए, कोई नहीं आएगा बचाने। जेल में जाएंगे, मुकदमा भी होगा, कैरियर भी खराब होगा, पढ़ाई भी खराब होगी। और जो जो बाबा साहेब की वजह से नौकरी कर रहे हैं समाज में, सब गद्दार हैं, सब समाज से कोई लेना देना नहीं है, कुछ भी लेना देना नहीं है। बस बच्चे बढ़िया स्कूल में पढ़ें, बढ़िया बढ़िया खाएं, एसी में बैठें, आराम से सो जाएं, ड्यूटी से आए सो गए, समाज से लेना देना नहीं है। बस पाँच दस परसेंट लोगों को छोड़कर बाकी नब्बे परसेंट वैसे ही हैं। चलिए ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे वीडियो को पूरा देखने के लिए। शेयर करिए। जय भीम।